अब तो होली भी खत्म हो गई, गंगा मेला भी निपट गया है। यूपीपीएससी आयोग से निवेदन है कि जल्द से जल्द यूपीपीएससी आयोग के सभी इंपॉर्टेंट जो एग्जाम्स होते हैं, ro aro वाला उसका जो री एग्जाम होना है वो तो शायद पॉसिबिलिटी लग रही है अगस्त सितंबर तक की, ठीक है। यूपी पीसीएस 2024 का जो प्रीलिम्स का एग्जाम होना है वो तो आयोग पहले ही डिक्लेयर कर चुका है कि जुलाई में है वो, और मोस्ट प्रोबेबली वो जुलाई के मिड में होने की संभावना सबसे ज़्यादा है। बीईओ का भी जिक्र किया था यूपीपीएससी 2024 के पहले वाले कैलेंडर में, ठीक है। तो अब तो सारे एग्जाम यूपीपीएससी ने वैसे ही पोस्टपोन कर दिए थे, बोला था जो है होली के बाद जल्द से जल्द जो है कैलेंडर देखने को मिल सकता है, उसी के लिए सारे स्टूडेंट वेट कर रहे हैं। मेरे हिसाब से यूपीपीएससी 2024 का नया कैलेंडर आने की संभावना बहुत जल्द है, मतलब आप देख सकते हैं आने वाले एक दो हफ्ते के अंदर ही आ सकता है ये। यूपी पीसीएस 2024 का प्रीलिम्स एग्जाम मैंने बताया आपको जुलाई के मिड में होने की संभावना है। जब यूपीपीएससी 2024 का नया कैलेंडर आएगा तो उसमें यूपीपीसीएस 2024 की प्रीलिम्स की भी डेट होगी, मेंस यूपीपीसीएस 2024 का मेंस की भी नई डेट आएगी। ro aro 2023 का री एग्जाम प्री वाले की तो डेट आनी आनी है, बीओ का भी बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि आ सकती है। एक बात आप लोग समझ सकते हैं कि भाई अभी भी, अभी आपके पास मार्च एंड हो गया, ठीक है, अब बचा है अप्रैल, ठीक है, 30 दिन, मई के 31 दिन, जून के 30 दिन और फिर जुलाई के मिड के आसपास होना है। तो अभी भी मोटा मोटा आपके पास करीबन 110-120 दिन के आसपास। देखो दिनों का क्या है, दिन तो फुर्र से निकल जाएंगे, जैसे पूरा मार्च निकल गया देखते देखते। तो इसीलिए यूपी पीसीएस 2024 का अगर आपने फॉर्म भी भरा है और सीरियस भी है यूपी पीसीएस 2024 को 2024 में ही निकालने के लिए, तो तैयारी में स्पीड बढ़ा लीजिए। अभी से लेके करीबन एक महीने तक आप प्री प्लस मेंस पे दोनों पे फोकस करिए और एक महीने के अंदर कैलेंडर वगैरह आ जाएगा, डेट्स वगैरह आ जाएंगे, उसके बाद से प्रीलिम्स एग्जाम तक, यूपीपीसीएस 2024 के प्रीलिम्स एग्जाम तक, वहां तक सिर्फ और सिर्फ प्री पे ही टारगेट करके पढ़िएगा, ठीक है। अभी हम नया ग्रुप चालू करने जा रहे हैं 3 अप्रैल 2024 से, इसमें प्री की कंप्लीट तैयारी हो सकता है। अभी तक भी कुछ नहीं पढ़ा है तो सिर्फ और सिर्फ Study for civil services का सिलेक्शन मटेरियल आप पढ़िए, जितना भी इसमें दिया जाएगा ग्रुप में, पूरी पेड क्विज लगाइए, पूरी Study for civil services की टेस्ट सीरीज लगाइए, सीएस का जो पीवाईक्यू का हम कंपाइलेशन देते हैं, जितना हम पीवाईक्यू देते हैं बस उतना ही लगाइएगा। पीवाईक्यू हमको बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं आते, 3 4 5 क्वेश्चन आते हैं, उतने हमारे कंपाइलेशन से ऑलरेडी कवर हो जाएंगे, ठीक है। अभी से लेके एक महीने तक प्री प्लस मेंस का दोनों ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और प्री के 2 महीने पहले तक या फिर जब तक प्री की डेट नहीं आती तब तक ये इंश्योर कर लीजिए कि आप आंसर राइटिंग के बेसिक सीख लें। जो जितने भी मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हुए हैं, जीएस के, हिंदी के, एसे के, सारे हमने अपने फ्री टेलीग्राम में दे दिए हैं, उनकी लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, पिन कमेंट में, आप उसको ज्वाइन करके पूरे जो है पेपर वगैरह देख के एनालिसिस जरूर करिए इसकी, समझ रहे हैं। हिंदी जो मेंस में आएगी, मेंस वाली हिंदी की बात कर रहा हूं, पीसीएस मेंस की 150 नंबर की आती है, जिसके मार्क्स रैंक में भी कैलकुलेट होते हैं, उसकी थ्योरी पढ़ डालिए, पीवाईक्यू पढ़ डालिए, ठीक है। उसके अलावा जीएस 1 से लेकर 6 तक की पूरी थ्योरी अंडरस्टैंडिंग बेसिक्स क्लियर कर लो भैया, और आंसर राइटिंग के बेसिक्स क्लियर कर लो। अगर ये सब आपने नहीं किया प्री से दो महीने पहले तक, है ना, तो प्री मान लो हो भी गया, तो प्री और मेंस के बीच में गैप तो ज्यादा से ज्यादा तीन महीने का ही होता है, तीन साढ़े तीन महीने का। उसी में जीएस वन से लेकर सिक्स तक पढ़ना, पूरी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की मेंस की एनालिसिस, हिंदी की तैयारी, एसे की तैयारी, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, बिल्कुल नेक्स्ट टू इंपॉसिबल चीज है। इसीलिए प्री जब आपका निकले तो आपके पास क्या क्या चीजें हथियार होने चाहिए। जीएस वन से लेकर सिक्स तक का पूरा थ्योरी बेसिक अंडरस्टैंडिंग क्लियर होना चाहिए। जीएस के पूरे मेंस की जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के एनालिसिस होनी चाहिए दो हज़ार अठारह से अभी तक के, दो हज़ार अठारह से दो हज़ार तेईस तक के। हिंदी का मटेरियल आपको पढ़ा होना चाहिए, हिंदी के पीवाईक्यू के एनालिसिस होनी चाहिए। एसे का मटेरियल, एसे का जो है कम से कम पीवाईक्यू तो आप पढ़ के जाएं। और एसे का मटेरियल भी है, ऐसा नहीं कि मटेरियल नहीं है, आपको एससीएस की प्लेलिस्ट दी हुई है, एसे की भी प्लेलिस्ट दी है, हिंदी की भी पूरी मेंस की तैयारी करने के लिए प्लेलिस्ट दी है, जीएस पांच छह की भी पूरी प्लेलिस्ट दी है। जीएस पांच छह की आपको तैयारी करनी, पूरी हमारी प्लेलिस्ट से तैयारी कर लो। एक कंप्लीट पूरी थ्योरी वाली आ, सारे पापा वीडियोस में फ्री है, एक में जीएस पांच छह के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो इस तरह से आप यूट्यूब में फ्री इनिशिएटिव का भी फायदा लेके कर सकते हैं। जिन लोगों को एक ही जगह सब कुछ चाहिए, टेलीग्राम वाला अभी हमारा ग्रुप चालू होने जा रहा है तीन अप्रैल दो हज़ार चौबीस से प्री प्लस मेंस का टोटल ग्रुप, टोटल ग्रुप लेके यूपीपीएससी दो हज़ार चौबीस की टोटल तैयारी करके पहली बार में सिलेक्शन ले सकते हैं, चाहे जैसा पेपर आ जाए। अगर आप स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज को फॉलो करते हैं तो आराम से प्री में कट ऑफ भर का निकाल लोगे, मेंस में सिलेक्शन भर का निकाल लोगे। आप समझ रहे हैं, ro aro दो हज़ार तेईस का जो पेपर हुआ था, जो लीक हो गया था, पेपर भले लीक हो गया हो, पेपर बहुत बढ़िया बनाया था और सिर्फ और सिर्फ स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज ऐसा था जहां से क्वेश्चन आए भी करीबन डेढ़ सौ। सारे प्रूफ दिए हुए हैं टेलीग्राम में, आप चाहे तो देख सकते हैं। यूपी पीसीएस का जब भी प्री होता है हर बार डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, दो सौ नंबर का पेपर होता है और डेढ़ सौ में से करीबन एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस सवाल आ जाते हैं स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज। सारे प्रूफ हमने टेलीग्राम में हर साल देते हैं। और कट ऑफ के लिए कितना चाहिए? करीबन नाइंटी नेट में अगर आपके आ जाए भाई, उस मैं तो कह रहा हूं आपको एक सौ बीस के आसपास आते हैं हमारे से। आप सत्तर अस्सी परसेंट भी इफिशियंसी अगर हमारे ग्रुप की पढ़ के दिखा, वहां पे दिखा दोगे जाके, तो आराम से जो है कट ऑफ आप निकाल सकते हैं। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज की जो टेस्ट सीरीज होती है, जो पेड क्विज होती है, बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड होती है। जैसा यूपी पीसीएस का एग्जाम पैटर्न चल रहा है, जैसा इस समय डायनामिक पैटर्न चल रहा है, बिल्कुल उसी पैटर्न के अनुरूप हम सारा अपडेट करके रखते हैं। पेड क्विज में इस समय भरपूर बंपर प्रैक्टिस कराई जा रही है, चाहे वो जो है आपके पीसीएस के लिए हो, चाहे वो री एग्जाम ro aro के ग्रुप में हो, चाहे वो बीईओ के एग्जाम में। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का यूपी पीसीएस दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार पच्चीस, ro aro दो हज़ार तेईस का री एग्जाम का, प्री का, मेंस का, बीओ का दो हज़ार चौबीस का, यूपी ट्रिपल सी के किसी भी ग्रुप का जो भी अगर आपको सिलेक्शन मटेरियल चाहिए, पेड क्विज चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, यानी कि स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का पेड ग्रुप चाहिए, तो सिर्फ हमारे तीन नंबर है, eight five six four double eight zero five three zero, seven five two three eight six four four five five और nine six nine six zero six six zero eight nine. इन्हीं तीन नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके पूरी जानकारी लेकर तुरंत आप सिर्फ और सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी करके आराम से सिलेक्शन ले सकते हैं। बाकी हेटर जो है वो लोग तो कुकू करते रहते हैं। एक बात समझ लीजिए, यूपीपीएससी के एग्जाम्स कमजोर लोगों के लिए नहीं होते हैं। अगर आप लुल हैं, आपका दिमाग लुल है, आप मेहनत नहीं कर सकते हो, आठ नौ सौ पन्ने भी नहीं पढ़ सकते हो, तो छोड़ दो भैया तैयारी। समझ में आ गई बात? ये डायनामिक पैटर्न चल रहा है आजकल। वो पीवाईक्यू वगैरह ये नहीं होता है कि पीवाईक्यू पढ़ ली और थलम तिलक हो गया, इतना नहीं होता है।
जो एग्जामिनर की डिमांड है, जो आयोग की डिमांड है, वो फॉलो करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, पढ़ाई भी करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, तब जाके सिलेक्शन होता है। लाखों लोग फॉर्म भरते हैं और पोस्ट कितनी होती है? कुछ सौ में होती है। अगर लाखों ग्यारह ग्यारह लाख लोग फॉर्म भर रहे हैं आरओ आरओ में, पोस्ट है चार सौ ग्यारह, उसमें आपको सिलेक्ट होना है तो क्या ऐसी दो करोड़ की तैयारी करके करोगे? भाई पढ़ना पड़ेगा, जरूरत है इस एग्जाम की। डेली कम से कम जो है छह से आठ घंटे पढ़ाई करना पड़ेगा। अगर आप देखें, कई लोग आप लोगों में से आते हैं कि भाई मैं वर्किंग हूं, मेरे साथ ये समस्या है, मैं गृहिणी हूं। अरे आप लोग क्यों अपने को ऐसा मान रहे हैं कि भाई आप कुछ प्रिविलेज में है या कुछ जो है वीकर सेक्शन में है? आप बस इतना जज्बा दिखाइए कि लगातार पढ़ने के लिए तैयार रहिए। अगर अपना खुद का पैशन है, खुद का सपना देखते हैं आप, तो बिल्कुल पढ़ाई हो जाएगी, चाहे जितना भी फंसे हो। अगर आप लोग जो है वैसी बात करूं मैं तो कोई गर्लफ्रेंड से मिलने जाना हो, बॉयफ्रेंड से मिलने जाना हो, रिश्ते के लिए जाना हो, चाहे जहां भी फंसे होगे तुरंत पहुंच जाओगे वहां पे। पढ़ाई करने में पता नहीं काहे मरी आती है। चौदह घंटे की वेब सीरीज देखनी होगी तो एक साथ एक टक बैठ के लोग देख लेते हैं। चार घंटे का, दो घंटे का, इवन डेढ़ घंटे का पापा वीडियो कह दो तो मरी आ जाती है। ये है आज का स्टूडेंट। भाई मेहनत करना सीखिए आप। अगर आप मेहनत नहीं कर सकते हैं तो एग्जाम वगैरह के सपने छोड़ दीजिए आप। सिंपल सीधी बात है ये। चलो समझ में आ गया, मोती वेतन हो दिया, दाव लो।